Hello friends, welcome to star का स्टडी पॉइंट। स्वागत करते हैं आप सबका इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं twelve board exam crash course VVI objective question के रूप में केमिस्ट्री रसायन विज्ञान का एक और चैप्टर यहाँ पे एमीन का। इनसे पहले हम लोग तीन चैप्टर कर लिए हैं दोस्तों, हम लोग लास्ट चेक कर रहे हैं, स्टार्टिंग तक आएंगे पहले चैप्टर वाइज, उसके बाद आप लोग को मॉडल सेट, उसके बाद प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन देने वाले हैं ऑब्जेक्टिव और साथ में सब्जेक्टिव भी, ठीक है। जब प्रीवियस ईयर्स करेंगे और साथ में सब्जेक्टिव आप लोगों को कम से कम पाँच सेट अलग से आएगा, ठीक है, इस चैनल की मदद से। तो अगर आप भी क्लास ट्वेल्व के छात्र हैं दोस्तों, आगामी बोर्ड परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके पूरे वीडियो को जरूर देखना दोस्तों, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह से जैसे ही नया वीडियो कराऊंगा तो नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। और भी क्वेश्चन का प्रैक्टिस शीट करना चाहते हैं दोस्तों तो इस वेबसाइट पर जाके पढ़ सकते हैं, स्टार का स्टडी पॉइंट डॉट कॉम, ठीक है। गूगल पे लिखिएगा तो ये आ जाएगा इस तरह के, ठीक है। तो जाके आप लोग वहाँ पे सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव साथ में देखने को मिल जाएगा वहाँ पे मॉडल सेट जल्द से जल्द। चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगर अभी तक Telegram पे जो नहीं हुए हैं तो Telegram पे जरूर ज्वाइन हो लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आप लोगों को पीडीएफ और साथ में आप लोगों को एग्जाम से रिलेटेड जितने भी न्यूज आते हैं वो आप लोगों को वहाँ पे मिलते रहता है। और Instagram पे जरूर फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है दोस्तों, ठीक है। वहाँ पे आप लोगों को एग्जाम से रिलेटेड काफ़ी सारी न्यूज़ जो है वहाँ पे मिलते रहता है आप सभी को, जो भी बिहार बोर्ड के द्वारा ऑफिशियली आता है। चलिए अब पहला क्वेश्चन देखते हैं कि एक यौगिक जलांशन के पश्चात एक डिग्री अमीन देता है, उस यौगिक का नाम। देखिए ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर और साथ में जो मॉडल के क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों इस चैप्टर से, एमीन चैप्टर से सभी करने वाले हैं। आप लोगों के बोर्ड एग्जाम को लेकर ही ये वीडियो बनाया जा रहा है दोस्तों, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब है, ठीक है। प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए क्वेश्चन सब है कि एक यौगिक जलांशन के पश्चात एक डिग्री अमीन देता है तो उस यौगिक का नाम क्या है दोस्तों, तो वो एमाइड है, ठीक है। याद रखिएगा एक का बी हो जाएगा एमाइड उस यौगिक का नाम है दोस्तों। एक compound gives one degree amine after burning, the compound is amide, ठीक है, याद रखिएगा एक का बी। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि calcium formate sorry calcium formate को गर्म करने पर बनता है। क्या क्वेश्चन है दोस्तों, कैल्शियम फॉर्मेट को गर्म करने पर बनता है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। Calcium is formed by heating the formate formaldehyde acid acetaldehyde या फिर एसीटोन या फिर फॉर्मिक अम्ल, तो ये बनता है दोस्तों आपका एसी एसिटल्डिहाइड, ठीक है। तो याद रखिएगा दो का बी हो जाएगा एसिटल्डिहाइड। यही आपका कैल्शियम फॉर्मेट को जब हीट करते हैं दोस्तों तो ये बनता है प्रोडक्ट के रूप में एसिड एल्डिहाइड, ठीक है, दो का बी याद रखिएगा। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि एनिलीन जब ब्रोमीन जल के साथ, क्या क्वेश्चन है कि एलिन एनिलीन जब ब्रोमीन जल के साथ क्रिया करता है, अभिक्रिया करता है तो उत्पाद बनता है। Aniline forms when bromine reacts with water, ठीक है, जल के साथ अभिक्रिया करता है एनिलीन, तब यहाँ पे क्या बनता है दोस्तों प्रोडक्ट के रूप में, तो ये बनता है आपका two four six tri bromo aniline, ठीक है, ये बनता है आपका दो तीन का उत्तर आपका बी हो जाएगा यहाँ पे two four six tri bromo aniline. ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है दोस्तों।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि कार्बिल एमीन जो अभिक्रिया करके देती है यहाँ पे, वो कौन सा अभिक्रिया करके देता है दोस्तों यहाँ पे कार, कार्बिल एमीन, तो उस अभिक्रिया का नाम है दोस्तों आपका C H three N H two. याद रखिएगा ये क्वेश्चन जो है पूछा गया क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर्स में। पाँच नंबर है दोस्तों कि मिथाइल एमीन को बनाया जा सकता है, methyl amine can be made from किस अभिक्रिया के द्वारा दोस्तों यहाँ पे, वुर्ज रिएक्शन के द्वारा या फिर हॉफमैन्स ब्रोमाइड रिएक्शन द्वारा या फिर फ्रीडल क्राफ्ट्स अभिक्रिया द्वारा या फिर कोल्बे क्राफ्ट्स अभिक्रिया द्वारा। तो ये बनाया जाता है दोस्तों आपका हॉफमैन्स ब्रोमाइड रिएक्शन द्वारा, याद रखिएगा। पाँच का बी हो जाएगा, मिथाइल एमीन को बनाया जा सकता है। ये 2009 के बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है और काफ़ी ईयर्स में पूछा जा चुका है दोस्तों क्वेश्चन। हॉफमैन्स ब्रोमाइड रिएक्शन द्वारा मिथाइल एमीन को बनाया जा सकता है, तो याद रखिएगा पाँच का बी। छः नंबर देखते हैं दोस्तों कि नाइट्रो समूह का बेंजीन वलय पर जो प्रभाव होता है, the nitro group has an effect on the benzene ring, तो ये क्या प्रभाव पड़ता है दोस्तों नाइट्रो समूह का बेंजीन वलय पर, तो ये निष्क्रियनकारी, ठीक है, याद रखिएगा यहाँ पे छः का बी हो जाएगा, निष्क्रियनकारी यहाँ पे प्रभाव पड़ता है, छः का बी, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। सात नंबर देखते हैं कि ऑयल ऑफ मिराबेन कहलाती है, it is called oil of Mirabene, किस किसको बोलते हैं दोस्तों ऑयल ऑफ मिराबेन, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है दोस्तों बोर्ड परीक्षा में, तो उसको हम लोग बोलते हैं नाइट्रोबेंजीन, ठीक है, याद रखिएगा सात का सी हो जाएगा, ऑयल ऑफ मिराबेन कहलाती है नाइट्रोबेंजीन, ठीक है। चलिए आठ नंबर देखते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन के एल्कीन साइनाइडो के पूर्ण जल अपघटन से जो उत्पाद बनता है, क्या क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि एल्कीन साइनाइडो के पूर्ण जल अपघटन से, आंशिक नहीं है, पूर्ण जल अपघटन से जो उत्पाद बनता है दोस्तों एमीन, एमाइड, एसिड या फिर एल्कोहल, तो ये एमीन बनता है, याद रखिएगा। आठ का सही उत्तर आपका ए हो जाएगा, एल्कीन साइनाइडो के पूर्ण जल अपघटन से जो प्रोडक्ट बनता है, the complete hydrolysis of alkyne, alkene यहाँ पे है, cyanides produce the product amine, ठीक है, याद रखिएगा आठ का ए। नौ नंबर है दोस्तों कि C H three C N का आईयूपीएक नेम क्या है। देखिए आईयूपीएक नेम तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से यहाँ पे, तो C H three C N का जो आईयूपीएक नेम अगर पूछा जाए दोस्तों आप लोगों से, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा एथेन नाइट्राइल, ठीक है, याद रखिएगा एथेन नाइट्राइल का ये C H three C N है, ठीक है, ये आईयूपीएक नेम है इसका एथेन नाइट्राइल। दस नंबर है कि एनिलीन एवं एसिल्टिडिहाइड प्रतिक्रिया कर बनाता है, एनिलीन एंड एसिल्टिडिहाइड यहाँ पे रिएक्ट बाय फॉर्मिंग, ठीक है, तो ये एनिलीन एवं एसिल्टिडिहाइड जो प्रतिक्रिया करके बनाता है दोस्तों, ये बनाता है आपका कार्बल, कार्बाइल एमीन, नाइट्रोजन, नाइट्रोबेंजीन या फिर इमीन या फिर स्किप्स बेस, ठीक है। तो ये बनाता है दोस्तों आपका यहाँ पे ये स्किप्स बेस बनाता है दोस्तों। तो दस का सही उत्तर आपका डी हो जाएगा यहाँ पे। एनिलीन एवं एसिल्डिहाइड जो प्रतिक्रिया करके बनता है तो ये स्किप्स बेस बनता है, तो याद रखिएगा यहाँ पे दस का डी हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है दोस्तों। अब आया है क्वेश्चन कि बेंजीन का सरल सूत्र क्या होता है, बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों। सी सिक्स एच सिक्स होता है इसका सरल सूत्र, सिंपल फार्मूला, तो याद रखिएगा यहाँ पे ग्यारह का सी हो जाएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन था। बारह देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन प्रबलतम भस्म है, ठीक है। Which of the following is the strongest acid, यहाँ पे सॉरी बेस भस्म है ना, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों N H three, C H three, N H two या फिर सी एच थ्री का होल टू एन एच। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों आपका निम्नलिखित में से कौन स्ट्रॉन्गेस्ट भस्म है, बेस है दोस्तों, तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पे C H three N H two हो जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा निम्नलिखित में से कौन प्रबलतम भस्म है, which of the following is the strongest base, तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों C H three N H two, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एनिलीन में पाई बॉन्डों की जो संख्या होती है वो कितनी होती है दोस्तों एनिलीन में, तो एनिलीन में पाई बॉन्डों की संख्या तीन होती है। ये भी क्वेश्चन पूछा प्रीवियस ईयर्स में दो हज़ार बीस में ही पूछा जा चुका है, तो याद रखिएगा तीन। चौदह है कि C O N H two group को कहा जाता है, C O N H two functional group है दोस्तों। इस ग्रुप को हम लोग क्या बोलते हैं, एमिडो ग्रुप, एमिनो ग्रुप या फिर इमिनो ग्रुप या फिर कार्बाइल एमीन, तो इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों आपका एमिडो ग्रुप, याद रखिएगा। चौदह का ए हो जाएगा यहाँ पे। पंद्रह है दोस्तों कि C two H five N H two का आयुपेक नेम, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये क्वेश्चन, ये दो हज़ार उन्नीस में पूछा जा चुका है कि C two H five N H two का जो आयुपेक नेम है वो आपको बताना है। तो इथेनामीन, मिथेनामीन या फिर एमिनो इथिन या फिर आपका इथाइल एमीन, तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों अमीनो इथेन, इसका सही उत्तर C two H five N H two का आयुपेक नेम। यह भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ दिया जाता है दोस्तों। फिर यहाँ पे सोलह नंबर है कि एमिनो अम्ल में सी डबल एच ग्रुप के अतिरिक्त जो होता है वो कौन सा ग्रुप था, तो अमीनो अम्ल में, तो अमीनो अम्ल में ये C double O H functional group के अलावा कौन सा ग्रुप होता है वो आप लोग को बताना है यहाँ पे कि N H three, N H two, N H four या फिर एन ओ ग्रुप, तो ये होता है आपका दोस्तों एन एच टू ग्रुप, ठीक है, याद रखिएगा ये दोनों का मिश्रण होता है यहाँ पे अमीनो अम्ल में C double O H group के अतिरिक्त। तो यहाँ पे सोलह का बी हो जाएगा एन एच टू ग्रुप। सत्रह देखते हैं दोस्तों यहाँ पे कि C H three C H two N H two को जो कहा जाता है वो कौन सा एमीन बोलते हैं दोस्तों, C H three C H two N H two को ethyl amine, propyl amine, methyl amine या फिर अमोनिया, तो इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों इथाइल एमीन, ठीक है, याद रखिएगा C H three C H two N H two को हम लोग बोलते हैं एथाइल एमीन।
अठारह नंबर है कि एन एच थ्री में एन का जो संकरण हाइब्रिडेशन पूछा जा, जा रहा है दोस्तों। The hybridisation of N in N H three is N H three में एन का जो हाइब्रिडेशन है दोस्तों वो आपका है यहाँ पे एस पी थ्री। देखिए इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं हाइब्रिडेशन से, संकरण से, ठीक है। एक से दो मार्क्स के हर ईयर्स इस तरह के क्वेश्चन रहते हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा। तो यहाँ पे अठारह का सही उत्तर आपका हो जाएगा ए एस पी थ्री, ठीक है दोस्तों। एमीन चैप्टर जो था दोस्तों, इस चैप्टर से हम लोग अठारह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किए हैं। इनसे अभी तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया दोस्तों। और भी काफ़ी सारे क्वेश्चन थे, ठीक है। और ये सभी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो आप लोगों के एग्जाम से रिलेटेड काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन थे, वही मैं आप लोगों को यहाँ पे बताया हूँ। काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो रिपीटेड होते हैं और डायरेक्ट पूछ दिए जाते हैं बोर्ड परीक्षा में। उम्मीद करते हैं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को जितने भी यहाँ पे क्वेश्चन बताए हैं वो आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा दोस्तों। इसी तरह के और भी काफ़ी सारे क्वेश्चन आने वाले हैं सभी सब्जेक्ट के, आप लोगों को चैप्टर वाइज केमिस्ट्री का, फिजिक्स का, हिंदी, इंग्लिश का देने जा रहा हूँ, ठीक है। और Telegram पे जरूर ज्वाइन हो जाएगा, वहाँ पे आप लोगों को पीडीएफ जल्द से जल्द मिलने जा रहा है दोस्तों, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा।